भाइयों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल में। इस वीडियो में अपन यहाँ पर बात करेंगे जो NATURE ISLE T10 का आज के दिन का यहाँ पर पहला मैच होगा, जो खेला जाएगा Champagne Reef Divers versus T two Gorge Splashers के बीच में। तो इस मैच की मैं आपको पूरी की पूरी जानकारी डिटेल में दूंगा, बस आपको करना कुछ नहीं है, ये जो वीडियो है ना ये आपको लास्ट तक वॉच करना है। सबसे पहले भाइयों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए और अगर आपने अब तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो सबसे पहले आपको टेलीग्राम चैनल को ज़रूर से ज्वाइन कर लेना है। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में सबसे पहले कमेंट में भी आपको टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा। तो दोनों ही जगह से जाकर आप आसानी के साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। मुकाबला जो है वो स्टार्ट होगा साढ़े नौ बजे रात में। सेम ग्राउंड पर मैच है, बैलेंस सरफेस है, बारह मैचेस हो चुके हैं, तीन जीते हैं। बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने नौ मैच चेस हुआ है, मतलब यहाँ पर चेस करने वाली टीम को क्लियर एडवांटेज रहता है। पहले बात करेंगे सीआरडी की टीम की, तो चार में से तीन मुकाबले जीत चुकी हैं, काफ़ी बढ़िया इनकी टीम है। ओपन करेंगे अलिक अथांजे और शियान ब्रेथवेट, दोनों ही बहुत तगड़े प्लेयर हैं। स्पेशली जो अलिक अथांजे भाई, ये तो इंटरनेशनल लेवल अभी खेल के आ रहा है इंग्लैंड के खिलाफ ओडीआई। पहले मैच में चालीस, दूसरे में सत्ताईस किया है। सियान ब्रेथवेट ये भी बहुत अच्छे प्लेयर है, बत्तीस नोट आउट है, तेरह है, अड़तीस नोट आउट है, जीरो है, इंपॉर्टेंट है। डिलोन डगल्स पहले तीन मैच फ्लॉप था, तीन मैच में आप देखो दो ओवर में कोई विकेट नहीं था और बल्ले से भी जीरो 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 था, लेकिन लास्ट मैच में इसने अड़तालीस नोट आउट किया, एक ओवर भी डाला, हालांकि विकेट लेस था लेकिन इंपॉर्टेंट है। जैसन अलेक्जेंड्रा बॉलिंग अभी करवा नहीं रहा, चार मैच में एक ओवर डाला है और बैटिंग इसकी चल नहीं रही, एक नो बैटिंग सोलह, तो अभी छोड़ के चलूंगा। ब्रायन जोसेफ इनका मेन बॉलर है, चार मैच में इसके नाम तीन मैच में बॉलिंग करवाई है इसने, उसमें चार विकेट है और बल्ले से आठ not out, छः नोट आउट, जीरो है, इंपॉर्टेंट है। कर्टनी एंसलम है, ये नंबर पाँच के करीब बैटिंग प्लस बॉलिंग भी देगा आपको। लास्ट के जो चार मैच है वहाँ पर पाँच विकेट है, बल्ले से यहाँ पर अट्ठाईस, ग्यारह और एक नोट आउट है। यावनी रेगिस बिल्कुल भी अच्छा रिकॉर्ड इनका नहीं है। जे रफेल बिल्कुल भी अच्छा रिकॉर्ड नहीं है। ब्रूमेंट ये दोनों मैच में सिर्फ एक एक ओवर डाला है पावर प्ले के अंदर, एक विकेट है इसके नाम। ग्रैंड लीग में चाहो तो ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में नहीं रखूंगा। सीजर, अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करती है ना तो सीजर और यहाँ से किमरॉन जॉर्ज दोनों इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाते हैं, क्योंकि दोनों ओवर डालते हैं। सीजर के नाम चार मैच में एक विकेट है और यहाँ पर जॉर्ज के नाम चार मैच में चार विकेट है, दोनों इंपॉर्टेंट रहेंगे बॉलिंग फर्स्ट के अंदर, ध्यान रखना ये चीज़। अभी के लिए मैं रखूंगा Alick Athanaze, Shian Brathwaite, Dillon Douglas, Brian Joseph, Curtly Anselm, इन दोनों को मैं तभी रखूंगा जब इनकी टीम पहले बॉलिंग करेगी, अदरवाइज मैं अभी छोड़ दूंगा। बाकी बेंच पर जो भी प्लेयर्स हैं कोई भी खेले स्टार्ट्स मिल जाएंगे। स्टार्टिंग ओवर डालेंगे ब्रायन जोसेफ, एस ब्रूमेंट, डेथ में आते हैं Caesar, Curtly Anselm, Dillon Douglas. सामने जो टीम है टी टू गोज स्प्लेशर्स की टीम, चार में से सिर्फ एक मुकाबला जीती है, उतनी खास खेली नहीं है। ओपन करेंगे गिड्रॉन पोप और जिल्लानी रॉबिन्सन।
गिड्रॉन पॉप के नाम चार मैच में दो ओवर डाल के दो विकेट हैं और बल्ले से तेरह तेरह उनतीस ग्यारह है, तो अच्छा प्लेयर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकता है। जिल्लानी रॉबिन्सन है पच्चीस अठारह चार तेरह, अच्छी बैटिंग कर सकता है। यहाँ से जेड जोसेफ है, चार मैच में सात पाँच ओवर डाल के तीन विकेट है और बल्ले से नौ सात और ग्यारह है, तो मतलब बैटिंग भी कर रहा है वन डाउन, साथ के साथ बॉलिंग भी करवा सकता है। जूनियर हेनरी हिटर प्लेयर है लेकिन अब तक फ्लॉप है, तेरह जीरो पाँच छः है। कश्मीरी बेंजामिन छः चार नौ ग्यारह। लेक्स मैग्लोरी अच्छी बॉलिंग करवा रहे हैं, चार मैच में पाँच विकेट है, बल्ले से भी ग्यारह तीन तीन है। इल्टॉन मार्क है, दो मैच में एक ओवर डाल के कोई विकेट नहीं है। जिलानी जोसेफ के नाम यहाँ पर तीन मैच में एक विकेट है, तीन ओवर डाल के। जॉन मैथ्यू के नाम चार मैच में चार सात ओवर डाल के चार विकेट है और ये अच्छे प्लेयर रहेंगे। और जो ग्रैंड लीग के ट्रंप है वो है विवियन तित्रे। अब देखो भले ही अब तक विकेट लेस रहा हो लेकिन इस बंदे को बहुत एक्सपीरियंस है, छब्बीस मैच में बाईस विकेट है, तो ध्यान रखना ग्रैंड लीग में रख सकते हो। दुर्नाथ के नाम चार मैच में एक ही विकेट है और थोड़ी सी इनकी मेरे को टीम वीक लगती है क्योंकि सामने टीम स्ट्रॉन्ग है, तो अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करती है तो इनको बॉलर को रखना, अदरवाइज उतने में इनके बॉलर रखूंगा भी नहीं। अभी के लिए मैं रख रहा हूँ गिड्रॉन पॉप, जिल्लानी रॉबिन्सन, जेड जोसेफ। इनके अलावा नीचे से मैं पिक कर रहा हूँ लेक्स मैगलोरी और एक और प्लेयर यहाँ से जॉन मैथ्यू को मैं भी पिक कर रहा हूँ। बाकी बेंच पर जो भी प्लेयर्स हैं कोई भी खेले स्टेट्स आपको मिल जाएंगे। स्टार्टिंग ओवर डालते हैं John Matthew, Lex McGlory, death में आते हैं विवियन तित्रे। ध्यान दो विवियन तित्रे ने डेथ में भी बॉलिंग कराई थी तो इंपॉर्टेंट रहेगा। और गिड्रॉन पॉप। एनालिसिस वाला जो पार्ट है इस मैच का हो चुका है कंप्लीट। उम्मीद करूंगा आपको जो मैं पॉइंट समझाना चाहता था वो समझ में आए होंगे। अभी यहाँ पर अपन देख लेते हैं डेमो टीम। नेक्स्ट स्लाइड में भाइयों आपको डेमो टीम तो मिल जाएगा, लेकिन उससे पहले ना आपका टेलीग्राम चैनल से जुड़ना ज़रूरी है। अगर आप डिस्क्रिप्शन से टेलीग्राम चैनल पे जुड़ना चाहते हो, वीडियो के टाइटल में जाना, मोर पर क्लिक करना, आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पहुंच जाओगे, वहां पर आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। या फिर अगर आप कमेंट सेक्शन में जाओगे तो वहाँ पर जो सबसे पहला कमेंट आपको मिलेगा टॉप पर पिन किया हुआ, उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। अभी देख लेते हैं यहाँ पर डेमो टीम। डेमो टीम में मैंने यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन से रखा है जे रॉबिन्सन, बैटिंग सेक्शन से Ali Kathanjey, Sian Brathwaite, Lex McGlory, Gidron Pope और ऑलराउंडर सेक्शन से Dillon Douglas, Curtly Anselm, Jed Joseph, John Matthew और बॉलिंग सेक्शन से ब्रायन जोसेफ और के जॉर्ज। कैप्टन मेरे अली कथांजे, वॉइस कैप्टन मेरे यहाँ से कर्टली एंसलम है, लेकिन ये फाइनल टीम नहीं है। फाइनल टीम जो भी रहेगी वो आपको मिलेगी टेलीग्राम चैनल पे, वहाँ पर आपको सारी की सारी लास्ट मोमेंट अपडेट मिलेंगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में सबसे पहले कमेंट में टॉप पर पिन किया हुआ आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।